बोलिवूड की मशूर अधागारा श्री देवी का दुबई में हार्ट अटेक के कारण इदन हो गया बोलिवूड की हवा हवाई के दुनिया को अलविदा कहा जाने के बाद बोलिवूड सदमे में है किसी के लिए भी इस दुखत खबर पर यकीन करपाना मुश्किल है एक्टर श्री देवी ने हिंदी, तमील, तेलुग, मलीयलम और कंडर फिल्मों में काम किया था श्री देवी की पूरी दुनिया दीवानी है श्री देवी बोलिवूड और दुनिया में हवा हवाई के नाम से मशूर थी देश वी देश में कई ऐसे रेस्त्रा हैं जो श्री देवी के नाम पर रखे गए हैं इससे उनकी लोग प्रियता का अंदाजा लगाए जा सकता है इसी तरह सिंगापुर में पिछले साल एक रेस्तरा में श्री देवी की नाम की गुडिया लगाई गई जो उनके इस्टारडम को दर्शाता है अपने सिनेमाई सफर में श्री देवी तीन सो से ज़्यादा फिलमों में काम कर चुकी है 2017 में श्री देवी आखरी बार मौम में नजर आई थी बार सरकार में साल 2013 में श्री देवी को पदमश्री से नवाज़ा था असी और नब्बा के दशक से राज कर रही श्री देवी को पहचान हिम्मत वाला फिल्म से मिली थी 1986 में फिल्म नगीना ने कई रिकॉर्ड तोड़े थे वहीं चांदनी और चांदनी में श्री देवी ने अपनी आवाज दी थी श्री देवी का फिल्मी सफर काभी शांदार रहा है उन्होंने रजनीकान कमला हसन से लेकर सधी के महनायक अमित्ता वच्चन के साथ काम किया श्री देवी की पहली फिल्म बतोर चाइल आर्टिस्ट थुनेवान थी उन्हें पांच फिल्म फैर आवार्ड से नवाजा जा चुका है 1996 में श्री देवी ने बौनी कपूर के साथ शादी की थी जानवी और खुशी दोनों उनकी बेटियां हैं बता दे दुबई में शादी समाहरों में शामिल होने श्री देवी के साथ बौनी कपूर और खुशी कपूर भी गए थे जानवी कपूर फिल्म की शुटिंग के सिलसले में मुंबाई में थी इस खबर के बाद बॉलिवुड में शोग किलहर दोड़ गई है